सो दोस्तों फाइनली हीरो की करिश्मा वापस आ रही है। इस बाइक का न्यू मॉडल 2023 में लॉन्च होने वाला है और इसका लॉन्च होना बिल्कुल कंफर्म हो चुका है। सो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हीरो की करिश्मा के न्यू मॉडल के बारे में। ये बाइक मार्केट में कब तक आने वाली है, कैसे इस बाइक के अंदर फीचर्स होंगे और क्या बाइक का प्राइस होगा, करिश्मा के न्यू मॉडल की सभी डिटेल्स के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों हीरो की करिश्मा अपने टाइम पे काफी पॉपुलर बाइक रही है। बाइक के लुक्स, डिजाइन और स्टाइल भी काफी अच्छे थे, बाइक के ओवरऑल परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी थी और अब ये बाइक एक नए अवतार में आ रही है और ये बिल्कुल एक फुल्ली फेड स्पोर्ट्स टाइप की बाइक होगी जो इंडियन टू व्हीलर मार्केट में यामाहा की R one five V four, Bajaj की पल्सर RS200, Suzuki की जिक्सर एस एफ इन बाइक्स के साथ कम्पीट करेगी। पहले इस बाइक में 223 सीसी का कार्बोरेटर वाला इंजन आता था जिसकी पावर 20 पीएस के आसपास थी और 19 एनएम के आसपास का टॉर्क था। लेकिन अब ये बाइक मार्केट में एक नए अवतार में आ रही है तो बाइक में 210 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन आने वाला है। दोस्तों ये बिल्कुल एक कंफर्म्ड अपडेट है जो एक ऑटोमोबाइल वेबसाइट के थ्रू मिली है। सो न्यू करिश्मा 2023 मॉडल में आपको 210 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन मिलेगा और बाइक की पावर 25 पीएस के आसपास होगी और 30 एनएम का टॉर्क होगा और बाइक में 6 स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलेगा जो बिल्कुल होना चाहिए। सो बाइक की पावर भी काफी अच्छी है, बाइक का टॉर्क भी काफी अच्छा होगा और 6 speed gear box, liquid cooled engine, technologically advance engine होने की वजह से बाइक की ओवरऑल परफॉर्मेंस काफी अच्छी होने वाली है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और बाइक की पावर से ज्यादा अच्छा इसके अंदर टॉर्क होगा तो उसकी वजह से इस बाइक का इनिशियल एक्सेलरेशन और पिकअप तो काफी अच्छा मिल जाएगा और साथ ही बाइक की मिड एंड परफॉर्मेंस काफी अच्छी मिलेगी। यानी कि इस बाइक में अगर आप पिलियन के साथ भी राइड करोगे तो बाइक की परफॉर्मेंस काफी अच्छी होने वाली है। और 6 स्पीड गियर बॉक्स होने की वजह से बाइक का टॉप एंड भी काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा। और बाइक के बाकी फीचर्स के बारे में अगर बात करें तो इस बाइक में premium upside down front forks आने वाले हैं। रियर में pre load adjustable monoshock suspension आएगा। बाइक के फ्रंट में भी डिस्क ब्रेक आएगी, रियर में भी डिस्क ब्रेक आएगी, जिसके साथ में स्टैंडर्ड डुअल चैनल एबीएस आएगा। मोस्ट प्रोबेबली बाइक में 100 सेक्शन का फ्रंट में टायर आएगा और 140 सेक्शन का रियर में टायर आएगा। दोनों ही काफी अच्छे सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर्स होने वाले हैं। सो बाइक का सस्पेंशन सेटअप और ब्रेकिंग सिस्टम काफी अच्छा होने वाला है। टेक्नोलॉजिकली एडवांस इंजन होने की वजह से बाइक की परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी होगी और इस बाइक के अंदर आपको 35 के एम पी एल के आसपास की माइलेज भी मिल जाएगी। और ये हीरो की बाइक होगी तो बाइक का प्राइस भी काफी सही होगा। ये बाइक मार्केट में one of the best value for money machine हो सकती है, क्योंकि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में अभी तक यामाहा की आर वन फाइव वी फोर से कम्पीट करने के लिए कोई भी अच्छी बाइक नहीं है। बजाज की पल्सर RS200 है लेकिन उसके अंदर फीचर्स उतने अच्छे नहीं हैं। सुजुकी की जिक्सर एस एफ की परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं है। सो हीरो अपनी करिश्मा को मार्केट में लेके आ रही है जो मार्केट में काफी अच्छी मशीन होने वाली है और ये बाइक यार मार्केट में बिल्कुल धमाका मचा सकती है। बाइक की फुल टैंक कैपेसिटी 14 लीटर्स के आसपास की होगी। और दोस्तों ये बाइक टेस्टिंग के टाइम पे स्पॉट हो चुकी है। पहले हीरो इस बाइक के ऊपर काफी टाइम से काम कर रही है। हीरो की research एंड डेवलपमेंट टीम इस बाइक के ऊपर और एक्सपल्स 200 के भी न्यू मॉडल के ऊपर काम कर रही है। लेकिन पहले Hero Karizma को लेके आएगी और उसके बाद एक्सपल्स का एक न्यू वेरिएंट लेके आएगी जिसके अंदर बड़ा इंजन होगा। सो हीरो की upcoming Karizma Indian two wheeler market में यामाहा की R one five V four, Suzuki की जिक्सर, बजाज की पल्सर RS200 इन बाइक्स के साथ कम्पीट करेगी। और फाइनली बात करते हैं कि ये बाइक मार्केट में कब तक आएगी और क्या इसका प्राइस होगा। तो देखो यार बाइक काफी सही प्राइस के अंदर आने वाली है।
इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस एक लाख पचास हज़ार रुपये से लेके एक लाख साठ हज़ार रुपये के आसपास होगा और बाइक का ऑन रोड प्राइस आपको वन लाख एटी थाउजेंड के आसपास मिलेगा। यानी कि मार्केट में जो और फुल्ली फेड स्पोर्ट्स टाइप की बाइक्स अवेलेबल हैं उन बाइक से इस बाइक का प्राइस काफ़ी सही होने वाला है और बाइक के अंदर प्रीमियम फीचर्स भी होंगे, परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी होगी। तो फिर ये बाइक मार्केट में बाकी फुल्ली फेड स्पोर्ट्स टाइप की बाइक्स को काफ़ी अच्छा टफ कंपटीशन देने वाली है और इस वजह से ये bike fully faired sports segment में काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकती है। और हीरो इस बाइक को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में 2023 के मिड तक भी लेके आ सकती है और 2023 के एंड तक भी लेके आ सकती है, क्योंकि इस बाइक की लॉन्च डेट अभी तक कंफर्म नहीं हुई है, लेकिन ये बाइक 2023 में मार्केट में आएगी ये बिल्कुल कंफर्म हो चुका है। तो भाई अगर आप हीरो की करिश्मा का वेट कर रहे हो तो comment बॉक्स में जरूर बताना। जो इस बाइक की डिटेल्स अभी निकल के आई हैं उसके हिसाब से तो यार मैं इस बाइक का बहुत बेसब्री से वेट कर रहा हूँ, क्योंकि ये bike R one five V four का एक काफी अच्छा अल्टरनेटिव ऑप्शन हो सकती है। तो भाई इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe कर सकते हो और अपने भाई को Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो at the rate K two K motovlogs. So मिलते हैं अगली वीडियो में, till then ride safe drive safe.